And welcome to Tech Info YouTube channel. आज इस वीडियो में हम देखेंगे angular vs react JS के बारे में, जो कि बहुत सारे लोगों के मन में क्वेश्चन होता है या फिर इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये पूछा जा सकता है, जैसे कि which is best, Angular और react, दोनों के बीच का डिफरेंस भी पूछ सकते हैं या फिर इसका आइडिया होना आपको चाहिए। फिर इसके बाद में क्या है, react को क्यों चूज करें हम, फिर उसके बाद में क्या है स्कोप, यानी कि दोनों का स्कोप क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले इसके कंपैरिजन से। तो इससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, यूजफुल लगे तो अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। तो बात करते हैं दोनों के कंपैरिजन के बारे में। तो reactjs एक लाइब्रेरी है और एंगुलर एक फ्रेमवर्क है। देखिए, लाइब्रेरी और फ्रेमवर्क में फ़र्क ये होता है कि लाइब्रेरी को हम अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फ्रेमवर्क में हमको उस फ्रेमवर्क के हिसाब से चलना पड़ता है। इसके बाद में क्या है कि ये जावास्क्रिप्ट पर बना है reactjs और एंगुलर टाइप स्क्रिप्ट पे बना है। देखिए, जावास्क्रिप्ट तो हमारी नॉर्मल एक्मा स्क्रिप्ट हम जो यूज़ करते हैं, लेकिन टाइप स्क्रिप्ट क्या है, ये सुपर सेट ऑफ जावास्क्रिप्ट है। है तो ये भी जावास्क्रिप्ट, लेकिन ये एडवांस जावास्क्रिप्ट है जिसमें प्योरली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का कंसेप्ट यूज किया जाता है। अब reactjs बनाया है फेसबुक की तरफ से और एंगुलर बना है गूगल क्रोम की तरफ से, दोनों ही ओपन सोर्स है। reactjs जो है वर्चुअल डॉम का कंसेप्ट यूज करता है, जो कि मैंने वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन किया है। I hope आपने वो वीडियो देखा होगा। और एंगुलर जो है रेगुलर डॉम का इस्तेमाल करता है। पैकेजिंग स्ट्रॉन्ग है reactjs की, क्योंकि क्या है, reactjs जो है लो इन साइज है, यानी कि कम साइज लेता है, जबकि एंगुलर ज़्यादा साइज लेता है। reactjs जो है वो इजी टू लर्न है, यानी कि आप अगर सिंपल जावास्क्रिप्ट भी अगर आपको आती है तो आप reactjs को अच्छे से यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट में। और एंगुलर के लिए आपको थोड़ा बहुत पहले टाइप स्क्रिप्ट पढ़ना पड़ेगा अच्छे से, उसके बाद में जो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का कंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए, क्योंकि एंगुलर जो है वो एम वी सी पैटर्न पर काम करता है। तो यही था इसका डिफरेंस। अब आपको समझना होगा कि आपको कौन सी टेक्नोलॉजी को सेलेक्ट करना चाहिए। देखिए, अब रिएक्ट क्यों सेलेक्ट करना चाहिए मैं मेरे हिसाब से बताता हूँ, क्योंकि देखिए रिएक्ट जो है इजी टू लर्न है और आजकल मार्केट में जो सबसे ज़्यादा फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी चल रही है, अगर आप गूगल भी कर लेंगे तो सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर फ्रंट एंड टेक्नोलॉजी है वो है reactjs, जो कि आने वाले चार पाँच साल तक के रहने वाली है। मतलब एंगुलर का क्या है कि एंगुलर हर साल में दो अपडेट हमको देता है। तो इससे क्या होता है, अगर मैं एंगुलर के दूसरे वर्जन पर काम करता हूँ तो हो सकता है वो चेंजेस की वजह से मेरे फाइल्स पर असर पड़ेगा। सो react में ऐसा नहीं है, क्योंकि रिएक्ट जो है बहुत ही स्टेबल है और बहुत टाइम टू टाइम इसके अपडेट आते हैं। और ऐसा नहीं है कि उसके अपडेट में कुछ ज़्यादा चेंजेस होते हैं, क्योंकि reactjs जो है वो आजकल बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज यूज़ करती है, तो reactjs update का बहुत ध्यान रखता है।
और एंगुलर में क्या है, एंगुलर का फिक्स है कि हर साल आपको दो अपडेट मिलने ही है। इसके बाद में क्या है, community support and readymade codes, यानी कि अगर आप reactjs के बारे में कुछ भी सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे उसके आंसर्स या फिर आपको डायरेक्टली रेडीमेड प्रोजेक्ट्स है वो मिल जाएंगे। और डेवलपर के बीच में भी ये काफ़ी पॉपुलर है, तो इजीली आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएंगी। तो यही था इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा।